हेलो बच्चों, डियर स्टूडेंट, आज हमारा ये लेक्चर नेक्स्ट 10th class का रहेगा। 10th class के लेक्चर में हमने पहले पढ़ चुके हैं कि resistance in series combination and resistance in parallel combination के बारे में हम पढ़ चुके हैं। बेसिकली आप बुक के अंदर देखोगे उनके यूज भी दिए गए हैं, तो उनके यूज आपने पढ़ने हैं। यूज क्या क्या हैं, हम रेजिस्टेंस को सीरीज कम्बिनेशन में घर पे नहीं जोड़ सकते, या हम सीरीज़ कम्बिनेशन यूज़ नहीं कर सकते घर पे किसी भी एप्लीकेशन का। हम क्यों नहीं कर सकते एप्लीकेशन का यूज़ बच्चों घर पे? क्योंकि देखिए ध्यान से, सीरीज़ कम्बिनेशन का एक डिसएडवांटेज ये होता है कि जब हम किसी भी एप्लीकेशन को सीरीज़ कम्बिनेशन में जोड़ते हैं तो उसके अंदर क्या सेम रहता है, पोटेंशियल सेम रहता है, सॉरी हाँ पोटेंशियल सेम रहता है, करंट की वैल्यू डिफरेंट होती है। उसके बाद अगर एक भी एप्लीकेशन हमारा ख़राब हो गया, अगर एक भी एप्लीकेशन ख़राब हो गया तो आगे के एप्लीकेशन में करंट नहीं जा पाएगा। अगर आगे के एप्लीकेशन में करंट नहीं जा पाएगा तो इसका मतलब सोचिए, अगर आपने घर पे सीरीज़ कम्बिनेशन लगा दिया और आपका मेन में जहाँ पे मेन है वहाँ से कोई भी एक चीज़ ख़राब होगी तो जो चीज़ और हैं आपकी और एप्लीकेशन जहाँ जहाँ पे लगी हुई हैं वो तो ऑपरेट हो ही नहीं पाएंगी। अगर वो ऑपरेट नहीं हो पाएंगी तो इसका मतलब ये हुआ कि हम घर पे सीरीज़ कम्बिनेशन का यूज नहीं कर सकते। हम कौन सा कम्बिनेशन यूज़ करते हैं बच्चों? पैरेलल कम्बिनेशन यूज़ करते हैं। पैरेलल कम्बिनेशन में क्या होता है, अगर एक ऑपरेशन, एक एप्लीकेशन हमारी ख़राब हो गई तो उससे क्या होगा, दूसरी एप्लीकेशन के अंदर करंट तो जाता ही रहेगा और दूसरी एप्लीकेशन हमारी ऑपरेट होती रहेगी, पूरे घर के अंदर से लाइट नहीं जाएगी। ऐसा नहीं होगा कि पूरे घर की लाइट चली गई। इसलिए हम जो कम्बिनेशन यूज़ करते हैं घर पे वो पैरेलल कम्बिनेशन यूज़ करते हैं, ठीक है। उससे जो हमारे रिलेशन में हैं जितने भी हमारे न्यूमेरिकल्स निकल के आते हैं, उनसे जो जितने भी हमारे कॉम्प्लेक्स सर्किट निकल के आते हैं उन कॉम्प्लेक्स सर्किट की आज हम स्टडी करेंगे। और सबसे पहले मैं एक कॉम्प्लेक्स सर्किट बनाता हूँ, उसमें आपको ये पता चल जाएगा कि बहुत सारी चीज़ें कैसे निकालनी पड़ेगी। एक ऐसा numerical आपको करवाता हूँ, उस numerical से दो तीन चीज़ें आपको निकालनी सिखा दूंगा। उसे जैसे उनके जैसे जितने भी numerical आपको मिलेंगे उन numerical से रिलेट करके आप कोई भी numerical सोल्व कर सकते हैं, ठीक है। तो चैप्टर का नाम है हमारा ELECTRICITY। चैप्टर का नाम है हमारा ELECTRICITY, ठीक है। और यहाँ पे बच्चों हम स्टार्ट करने जा रहे हैं how to solve a complex circuit, ठीक है। तो यहाँ पे मैं एक कॉम्प्लेक्स सर्किट बनाने जा रहा हूँ बेटा, उसको थोड़ा ध्यान से देखना है। यहाँ पे बनाता हूँ कॉम्प्लेक्स सर्किट को। सबसे पहले यहाँ पे एक RESISTANCE लगाता हूँ, फिर यहाँ पे एक बैटरी लगाता हूँ और फिर यहाँ से फिर एक RESISTANCE लगाता हूँ, ठीक है। उसके बाद फिर एक RESISTANCE लगा देता हूँ, उसके बाद यहाँ पे दो RESISTANCE लगा देता हूँ, ठीक है। और बच्चों यहाँ पे एक वोल्ट मीटर लगा देता हूँ ऐसे, और यहाँ से फिर एक RESISTANCE लगा देता हूँ, ठीक है। यहाँ पे एक एमीटर लगा देता हूँ और ऐसे एक सर्किट बना देता हूँ। <coughs> ये हमारा नेगेटिव टर्मिनल रहेगा, ये हमारा पॉजिटिव टर्मिनल रहेगा। एक ये RESISTANCE है बेटा, एक ये RESISTANCE है, ये आपका क्या है, एमीटर। एमीटर क्या होता है, जो करंट की रीडिंग को देता है, करंट को मेजर करके देता है। और एमीटर आपको मैंने पहले भी बताया था, एमीटर को बेटा हमेशा किसमें कनेक्ट किया जाता है, एमीटर को हमेशा सीरीज कॉम्बिनेशन में कनेक्ट किया जाता है, क्योंकि करंट क्या होता है, सीरीज के अंदर हम जितना भी करंट होगा उसको टोटली मेजर करना होता है और करंट उसी को, एमीटर उसी को मेजर कर पाएगा, ठीक है। वोल्ट मीटर क्या होता है, हमेशा ये वोल्ट मीटर हमने यहाँ पे लगा रखा है, वोल्ट मीटर हमेशा पैरेलल कॉम्बिनेशन में कनेक्ट होता है। बेटा ये जो छोटा, ये जो छोटा डंडा लगा रखा है और ये बड़ा है, बड़ा जो होता है वो हायर पोटेंशियल को दिखाता है, जहाँ पे पॉजिटिव साइंस होता है, जहाँ पे पॉजिटिव पोलैरिटी होती है। और जो छोटा डंडा होता है ये आपका लोअर पोटेंशियल को दिखाता है, जहाँ पे नेगेटिव पोलैरिटी होती है, नेगेटिव साइन इंडिकेट होता है। एक ये RESISTANCE है, एक ये RESISTANCE है और एक ये RESISTANCE है। यहाँ पे ये RESISTANCE लगाए गए हैं, ये वोल्ट मीटर और ये एमीटर लगा दिए हैं। तो इसके अंदर आपको फाइंड क्या-क्या करना है, पहला फाइंड करना है, पहला ऑप्शन फाइंड करना है, फाइंड द इक्विवेलेंट RESISTANCE। पहला आपने फाइंड क्या करना है, इक्विवेलेंट RESISTANCE। दूसरा आपने फाइंड करना है रीडिंग द एमीटर या फिर और करंट, ठीक है। थर्ड आपने फाइंड आउट करना है पोटेंशियल ड्रॉप अक्रॉस द, यहाँ पे नाम लिख देता हूँ मैं, जैसे ये आपका आर वन है, ये आर टू है, ये आर थ्री है, ये आर फोर है, ये आर फाइव और ये आर सिक्स है। Across the RESISTANCE R six. ये तीन आपको पैरामीटर ये फाइंड आउट करने हैं। पैरामीटर बहुत सारे फाइंड आउट कर सकते हैं। आपसे पूछा जा सकता है बेटा इसकी ईएमएफ को फाइंड आउट कीजिए, इसके इंटरनल RESISTANCE को फाइंड आउट कीजिए, इसमें करंट कितनी निकली वो फाइंड आउट कीजिए, इनके क्रॉस RESISTANCE पोटेंशियल डिफरेंस को फाइंड आउट कीजिए, इनके अक्रॉस करंट को फाइंड आउट कीजिए, ठीक है, या इसमें करंट कितना है, इसमें करंट कितना जाएगा, वो चीज़ आपसे पूछी जा सकती है। बहुत सारी चीज़ें आपसे पूछी जा सकती हैं, डोंट वरी। लेकिन हम बेसिकली हम यहाँ पे दो तीन चीज़ें आपको मैं सिखा रहा हूँ, इनकी वैल्यू रख देता हूँ मैं। ये हमारे पास कितने की है बेटा, 60 वोल्ट की बैटरी है, ठीक है। ये हमारे पास 2 ओम है, ये हमारे पास 3 ओम है, ये हमारे पास 6 ओम है, ये हमारे पास कितना बेटा 2 ओम है, और ये हमारे पास है जो 1 ओम है, और ये हमारे पास टू फोर ओम है। ऐसे ये वैल्यू गिवन है। सबसे पहले तो आपने फाइंड आउट करना है इक्विवेलेंट RESISTANCE। आपने, मैंने आपको एक चीज़ बताई थी, यानी कि जहाँ से आपने बैटरी से चलना है, यहाँ से आपने चलना है, ऐसे चलोगे, यानी कि ये पॉइंट हो गया आपका, ठीक है, फिर ये पॉइंट हो गया, इस पॉइंट पे आना है, यानी कि आप, मैंने बताया था एक पॉइंट से चलने के बाद दूसरे पॉइंट पे जाना है, और जब आप एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट पे जाओगे आपने ये देखना है उस पे जाने के रास्ते कितने हैं। अब देखिए इस RESISTANCE के अक्रॉस में जाओगे तो ये तो सीरीज में एक ही रास्ता है, फिर यहाँ आ गई, यहाँ आने के बाद देखिए कितने रास्ते मिल गए आपको, दो रास्ते, तो ये दोनों किस में आ गए बेटा, पैरेलल में, फिर एक रास्ता बन गया, ये किस में आ गए, सीरीज में वापस से। फिर से देखिए मैंने आपको क्या बताया था, सिंगल चॉइस या डबल चॉइस। सिंगल चॉइस यहाँ से चलते हैं, ये मान लो ए पॉइंट है, ए पॉइंट से आप यहाँ से चले, जब यहाँ से चले तो ये तो एक ही रास्ता है, फिर यहाँ आने के बाद कितने रास्ते हो गए, दो रास्ते हो गए, इधर से इधर से, ठीक है। यहाँ जाने के बाद फिर से एक सिंगल चॉइस आ गई, तो ये किस में आ गई, सीरीज में। कहने का मतलब ये है कि ये आर थ्री और आर फोर जो हैं वो किस में है, पैरेलल कॉम्बिनेशन में है। तो यहाँ पे मैं अलग से बना लेता हूँ, पहले का सॉल्यूशन जो है, पहले का सॉल्यूशन अलग से यहाँ पे बना लेते हैं। आर थ्री और आर फोर, आर थ्री और R four, R three and R four are parallel in are parallel combination, are in parallel combination, ठीक है। तो इनको कैसे करेंगे सोल्व, देखिए ये हो गया, ये वैल्यू दे रखी है बेटा 6 ओम और ये वैल्यू दे रखी है 2 ओम। यहाँ से करंट आई, ये करंट डिवाइड हो गई, करंट क्या होगी, डिवाइड। या तो ये दो र-, देखो सीरीज और पैरेलल को आइडेंटिफाई करने के दो वे होते हैं। एक तो उसमें आप ये देख लो कि आपके पास रास्ते कितने हैं वहाँ से वहाँ निकलने के लिए, दूसरा ये देख लो कि करंट डिवाइड हो रही है नहीं हो रही। अब यहाँ देखोगे यहाँ से करंट कहाँ से कहाँ जाती है, करंट हमेशा पॉजिटिव से नेगेटिव जाती है। करंट, करंट कहाँ से कहाँ जाती है, पॉजिटिव से नेगेटिव। अब देखिए करंट के पास कितने रास्ते, एक रास्ता। यहाँ आने के बाद करंट क्या होगी, डिवाइड। फिर यहाँ से ऐसे गई ऐसे, फिर करंट के पास कितने रास्ते आ गए, एक। यानी कि या तो ये देख लो कि करंट के पास रास्ते कितने हैं डिवाइड होने के, ठीक है, या फिर आप ये चीज़ देखो कि क-, जो आपके पास खुद के पास रास्ते कितने हैं एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट तक जाने में। कोई भी आपकी मर्जी है, एक आप वे सेलेक्ट कर सकते हैं, उस वे से आप आइडेंटिफाई कर सकते हैं कि कोई भी इक्विवेलेंट जो लगा रखा है, कोई भी RESISTANCE जो लगा रखा है वो सीरीज में है या फिर वो किसमें है बेटा, पैरेलल में है, ठीक है। तो ये हो गया पैरेलल। पैरेलल का फॉर्मूला हमने पढ़ा था, one by R equivalent is equal to one by R one plus one by R two. तो यहाँ पे तो कौन दे रखा है, आर थ्री और आर फोर है, तो आर थ्री और आर फोर हम यहाँ पे कर देते हैं। अब R one by R equivalent one by six plus one by two, ठीक है, इसका इक्विवेलेंट निकालो, इसका इक्विवेलेंट कितना आएगा देखो, एलसीएम बताओ, एलसीएम निकालने के बाद सिक्स एलसीएम आ गया इसका, ठीक है, ये हो गया वन और ये हो गया थ्री, तो four by six, four by six, three by two. इसकी वैल्यू चेंज कर लेते हैं हम। इसकी वैल्यू चेंज करने के बाद देखिए इसकी टू लेते हैं और इसको फोर लेते हैं, ठीक है, और यहाँ पे वैल्यू रखिए वन बाई टू और plus one by four, four LCM आ जाएगा, थ्री बाई फोर एलसीएम ये आ गया, ठीक है, या फोर बाई थ्री आ गया। तो ऐसे आपने सोल्व करना है। अब जो RESISTANCE यहाँ पे आएगा, देखिए जो RESISTANCE यहाँ पे आएगा, ये RESISTANCE आया है तो आर इक्विवेलेंट आपने निकालना है, आर इक्विवेलेंट, तो वो कैसे निकल के आएगा, four by three, four by three. अब यहाँ पे एक हम कॉमन RESISTANCE लगा लेते हैं, ऐसे इमेजिनरी RESISTANCE जो वैल्यू देगा आपको फोर बाई थ्री, कितने वैल्यू देगा, फोर बाई थ्री, ये वैल्यू आपको गिवन होगी। अब देखिए इसको भूल जाइए, हमने एक इक्विवेलेंट RESISTANCE लगा दिया, ये क्या लगा दिया हमने, आर इक्विवेलेंट फोर बाई थ्री लगाया है, तो ये इक्विवेलेंट RESISTANCE हो गया। अब सबको हम क्या कर सकते हैं, जोड़ सकते हैं, सबको हम क्या कर सकते हैं, जोड़ सकते हैं। तो जोड़ेंगे तो इसको देखिए ध्यान से, आर इक्विवेलेंट के अंदर ये कितना है, थ्री है, ये फोर बाई थ्री है, ये कितना है, वन है, ये फोर है, ये कितना है, टू है। तो आर इक्विवेलेंट कैसे निकल के आएगा, तो यहाँ पे देखिए आर इक्विवेलेंट ये सारे के सारे किसमें हो गए बेटा, सीरीज कॉम्बिनेशन में हो गए।
जब ये सीरीज कॉम्बिनेशन में हो गए तो आर इक्विवेलेंट निकल के आ गया R one plus R two plus R three plus R four plus R five, जो भी वैल्यू दे रखी है ऐसे आ गए। ठीक है, अब देखिए यहाँ से जोड़ते जाइए, आर वन की वैल्यू टू ओम, ठीक है, प्लस में थ्री ओम, प्लस में four by three ohm, plus में वन ओम और प्लस में फोर ओम। ये वैल्यू आ गई आपकी, वैल्यू आ गई, कोई दिक्कत ही नहीं है, कोई दिक्कत ही नहीं है। तो ये हमारी वैल्यू आ गई। तो इसको हम जोड़ेंगे तो हमारा क्या आ जाएगा, आर इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस आ जाएगा। तो ये आपका पहला आंसर होगा। उसके बाद है reading the ammeter, reading the ammeter, current निकालना है। क्या निकालना है आपने, करंट। अब करंट कैसे निकालोगे, अकॉर्डिंग टू, देखिए सेकंड स्टार्ट करते हैं हम, according to Ohm's law V is equal to I R and I is equal to V by R. V की वैल्यू आपके पास थर्टी है और आर की वैल्यू आप यहाँ से फाइंड आउट कर लोगे। अगर आर की वैल्यू यहाँ से फाइंड आउट कर लोगे तो यहाँ पे क्या निकल के आ जाएगा बेटा आपका, आई निकल के आ जाएगा। ऐसे आप आई फाइंड आउट कर सकते हो, वो आपका आई आ जाएगा। अब पूछा गया potential drop across the resistance R six, इसके अक्रॉस में पोटेंशियल डिफरेंस आपको फाइंड आउट करना है। अब देखिए जो करंट की वैल्यू आएगी यहां से आपके पास किसकी वैल्यू आ जाएगी बेटा, करंट की। पोटेंशियल डिफरेंस आपको फाइंड आउट करना है तो V is equal to I R, I की वैल्यू यहां से फाइंड आउट कर लोगे, यहां से सोल्व करके। आई की वैल्यू जब यहां से फाइंड आउट करके सोल्व करोगे तो यहां से देखिए आई की वैल्यू को यहां पुट कर दीजिए, आर आपके पास है ही फोर ओम, ठीक है, आर आपके पास है ही फोर ओम, तो V is equal to I R, this is potential. ये आपका क्या आ जाएगा, पोटेंशियल आ जाएगा। सिंपल, बिल्कुल सिंपल, कोई दिक्कत ही नहीं है। इसको और एक तरीके से और भी किया जा सकता है। देखिए इसको और मैं चेंज कर दूंगा, थोड़ा सा इसकी रीडिंग भी आपको निकाल के दे देता हूं मैं। इनको इतना ही रहने दीजिए। यहां पे आर थ्री की वैल्यू, यहां पे आर थ्री की वैल्यू कर देता हूं मैं टू ओम, और यहां पे आर फोर की वैल्यू कर देता हूं मैं वन ओम। ठीक है, अब आपसे वही तीन चीजें पूछी गई हैं तो निकालिए। तो सबसे पहले क्या पूछा गया आपसे, आर इक्विवेलेंट। क्या पूछा गया बेटा, आर इक्विवेलेंट। क्या पूछा गया है, आर इक्विवेलेंट। अगर आपसे आर इक्विवेलेंट पूछा गया है तो सबसे पहले क्या करोगे, देखिए ये पैरेलल में है, किसमें है ये, पैरेलल में, इनको जोड़ लो। तो वन बाई टू यानी कि one by R is equal to one by two और प्लस वन बाई वन, तो क्या आ गया देखिए टू एल सी एम आ गया इसका, तो वन प्लस टू, ठीक है, ऐसे हो जाएगा। इसको जोड़ोगे, सोल्व करोगे, सोल्व करने के बाद यहाँ से वैल्यू निकल के आएगी। ठीक है, मान लेते हैं इनका कोई इक्विवेलेंट आया, इनका इक्विवेलेंट आप सोल्व कर लोगे, निकाल लोगे, कोई दिक्कत आपको नहीं आनी चाहिए। या फिर आप ऐसा करो कि वन बाई वन है, वन इक्विवेलेंट वन ही आएगा इनका, तो आप इसको हम क्या मान लेते हैं, यहाँ पे एक कम्बिनेशन निकल के आया और वो कम्बिनेशन क्या निकल के आया, एक ऐसा RESISTANCE था, ऐसा RESISTANCE, और जो टू ओम का RESISTANCE था, कितना था, टू ओम का RESISTANCE। अब देखिए बिल्कुल सारे के सारे किसमें आ गए बेटा, सीरीज में आ गए, किसमें आ गए सारे, सीरीज में आ गए। तो आपसे पूछा गया फाइंड आर इक्विवेलेंट, तो आर इक्विवेलेंट क्या हो जाएगा, टू ओम प्लस का थ्री ओम प्लस का टू ओम प्लस का वन ओम और प्लस का six four ohm, four ohm, तो दो तीन पाँच सात आठ और चार बारह, तो टोटल कितना आ गया बेटा। ये जो सेल है ना, इस सेल, इस सेल को ये अलग-अलग नहीं दिखाई देंगे, इस सेल को कितना ओम दिखाई देगा, बारह ओम RESISTANCE दिखाई देगा। ठीक है, अब आपसे पूछा गया करंट बताइए, क्या बताइए बेटा, करंट। आपसे पूछा गया करंट बताइए, तो करंट कैसे बताएँगे, according to Ohm's law V is equal to I R, I is equal to V by R. तो यहाँ से V आपके पास है थर्टी, आर की वैल्यू है ट्वेल्व, तो यहाँ से आपके कट जाएगा टेन बाई फोर यानी कि five by two, five by two. और यहाँ से आप इसको और भी सोल्व करना चाहते हैं तो आई की वैल्यू कितनी आ जाएगी, two point five, two point five ampere. ये आ गई वैल्यू किसकी, करंट की। तो यहाँ से जो करंट निकलेगा, ये जो करंट निकल रहा है, जो आई है, ये निकला बेटा टू पॉइंट फाइव, इसमें भी टू पॉइंट फाइव, इसमें भी टू पॉइंट फाइव, इसमें भी टू पॉइंट फाइव। अब आपसे पूछा गया potential drop across the resistance R six, potential drop across the resistance R six, तो कैसे निकालोगे, V is equal to I R. अब आर की वैल्यू यहाँ पे कितनी है बेटा, देखिए इस आर की वैल्यू इस, इसके अक्रॉस पूछा गया है, इन सब के अक्रॉस नहीं पूछा गया, अब किसके अक्रॉस पूछा गया है, सिर्फ इसके अक्रॉस। तो आर की वैल्यू कितनी है बेटा, फोर ओम दे रखी है, अगर फोर ओम दे रखी तो आई की वैल्यू सीरीज में क्या रहती है, सेम। सीरीज में क्या रहती है, सेम। तो V is equal to I की वैल्यू टू पॉइंट फाइव इंटू में फोर, तो यहाँ पे आप सोल्व कर सकते हो इसको आराम से, कोई दिक्कत ही नहीं आएगी। सोल्व करने के बाद देखिए पच्चीस बटे दस इंटू में फोर, तो कितना आ गया, टेन आ गया बेटा। तो V is equal to ten volt, ये आपका आंसर आ गया। तो ऐसे आप कितने भी दे सकते हैं। यहाँ पे, यहाँ पे मैंने पैरेलल बनाया, हो सकता है मैं इसी चीज़ को कहाँ बना दूं बेटा, हो सकता है इसी चीज़ को मैं यहाँ बना देता, यहाँ भी तो कर सकता था पैरेलल कॉम्बिनेशन। देखिए मैं यहाँ पे ऐसे कर देता, ऐसे ये रेजिस्टेंस हो जाते, ऐसे ये वन ओम, ये वन ओम, या फिर ये मैं कर देता ये सिक्स ओम, ये टू ओम। अब ये पैरेलल कॉम्बिनेशन है, पैरेलल कॉम्बिनेशन का फॉर्मूला क्या है, one by R is equal to one by R one plus one by R two, ठीक है। कॉम्बिनेशन में क्या हो जाएगा, देखिए आर वन आर टू और ये क्या हो जाएगा आर टू प्लस में आर वन। सोल्व कर लो इसको, सोल्व हो जाएगा, क्या दिक्कत है। R one plus R two divide by R, ये फॉर्मूला बन गया आपका आर का नीचे। इस फॉर्मूले से इसको सोल्व कर लो, इक्विवेलेंट निकल के आ जाएगा, कोई दिक्कत ही नहीं है। सोल्व करोगे देखिए इसका छः दूनी बारह आठ, ठीक है, छः दूनी बारह और ऊपर आ जाएगा दो प्लस छः आठ, आठ बटे बारह, ये हो गया आपका इक्विवेलेंट निकल के आ गया। इक्विवेलेंट आपको निकालना आना चाहिए। सीरीज में सिंपल फॉर्मूला है, सीरीज का सिंपल है, इसमें ऐसे निकालना है आपने, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं आनी चाहिए। तो ये आपका फॉर्मूला रहेगा। अब जैसे इसको मैं वन वन ले लूँ, क्या ले लूँ वन, इसको भी क्या ले लूँ वन, तो यहाँ पे क्या आ जाएगा one plus one divide by one, तो कितना आ गया टू ओम, कितना आ गया टू ओम इक्विवेलेंट आ गया, कितना आ गया टू ओम इक्विवेलेंट आ गया, कोई दिक्कत ही नहीं आएगी। तो ऐसे आपके पास कॉम्प्लेक्स सर्किट मिलेंगे, उन कॉम्प्लेक्स सर्किट को आपने सोल्व करना आना चाहिए, ठीक है। ऐसे देखिए मैं और भी आपको सिखाता हूँ कैसे कैसे सोल्व होंगे, और बहुत सारे सर्किट बनाते हैं। जैसे एक सर्किट बनाता हूँ मैं, यहाँ पे एक रेजिस्टेंस, यहाँ पे एक रेजिस्टेंस, यहाँ पे एक रेजिस्टेंस, और आपसे कहा गया ये ए है और ये बी पॉइंट है, find out the equivalent resistance. ये सिक्स ओम है, ये आपका कितना है, मान लो ये आर वन है, ये आर टू है और ये आर थ्री है और ये आर फोर है। आपसे बोला गया find out equivalent resistance, how to solve this circuit. सबसे पहले देखिए आपने वही करना है, करंट को डिवाइड करना है या रास्ते देखने हैं। तो कितने रास्ते हो गए यहाँ से आने जाने के लिए, तो ये, ये किस में हो गया पैरेलल में, तो ये सर्किट ऐसा बन जाएगा।
दिस, इन दोनों को जोड़ोगे तो क्या आ जाएगा, one by R is equal to one by R two plus में वन बाई आर थ्री, तो R three R two R three plus this is equivalent resistance आ गया। इसको हमने किसके बराबर मान लिया, आर, आर एक्स के बराबर मान लिया। किसके बराबर मान लिया, आर एक्स। तो ये था हमारा आर वन, तो ये हमारा इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस आ गया जो सीरीज में जुड़ जाएगा। फिर आगे हमारा ये आ गया, तो ये आर फोर था और ये क्या आ गया हमारा आर एक्स, तो ये हमारा एक सर्किट बन गया। ऐसे सोल आर एक्स की वैल्यू कुछ भी हो सकती है, आर एक्स की वैल्यू कुछ भी हो सकती है। अगर इनकी वैल्यू इसकी वन करते, इसकी टू करते, इसकी थ्री करते, इसकी फोर करते, तो यहाँ से टू थ्री वैल्यू रख के इसकी वैल्यू निकल जाती, ये वन आ जाता, इसकी वैल्यू यहाँ आ जाती, इसकी वैल्यू यहाँ आ जाती, और फिर हम क्या कर देते, सिंपल फॉर्मूला लगा देते, आर वन प्लस में आर एक्स प्लस में आर फोर, और हमारा आर इक्विवेलेंट निकल के आ जाता बहुत आसानी से। ऐसे हम सर्किट को क्या कर सकते हैं बेटा, सोल्व कर सकते हैं। ऐसे हम सर्किट को क्या कर सकते हैं बेटा, सोल्व कर सकते हैं। ऐसे देखिए और बहुत सारे आपके बुक के अंदर जो ऐसे ऐसे क्वेश्चन आए हुए हैं पहले बोर्ड के अंदर, उन्हीं को सोल्व करते जा रहे हैं हम, ठीक है। ये पॉइंट दे रखे हैं बेटा, ये पॉइंट है, ये बी पॉइंट है, ठीक है। इनकी वैल्यू कुछ भी वैल्यू गिवन हो सकती है, जैसे इसकी वैल्यू आर वन है, इसकी वैल्यू आर टू है, इसकी वैल्यू आर थ्री है, इसकी वैल्यू आर फोर है, इसकी वैल्यू आर फाइव है। और आपसे पूछा गया फाइंड आउट इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस। आपसे क्या पूछा गया, फाइंड आउट इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस। तो कैसे फाइंड आउट करोगे इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस को, तो यहाँ से देखिए ये किसमें आ गए बेटा, पैरेलल में। सबसे पहले इनको जोड़ोगे, क्या करोगे, इनको जोड़ लो। कैसे जोड़ोगे, one by R equivalent is equal to one by R two plus में one by R three, sorry one by R three और प्लस में वन बाई आर फोर, इनको जोड़ लो। इनको जोड़ने के बाद आपका आर इक्विवेलेंट आ जाएगा, उनसे एक बन गया, क्या बन गया उनसे, एक, एक बन गया। फिर उसको सर्किट को ऐसे सोल्व कर लो आगे, कैसे सोल्व कर लोगे, आगे सर्किट ऐसे सोल्व हो जाएगा। एक तो एज इट इज ये है ही, इसको एज इट इज रख लो, रख दिया। फिर इनका एक जो आएगा वो ऐसे आ जाएगा, और फिर इनका जो एक रह गया आगे वो ऐसे जुड़ जाएगा।
ऐसे जुड़ गया। अब देखिए ये ए पॉइंट, ये बी पॉइंट, ये तीनों किसमें आ गए, एक ही रास्ते में आ गए। अगर तीनों एक रास्ते में आ गए तो सिंपल फॉर्मूला क्या बन जाएगा, आर वन, इनका आर इक्विवेलेंट आया था, प्लस आर इक्विवेलेंट और प्लस में आर जो भी फाइव था, तो ये आपका क्या आ जाएगा, R equivalent, total resistance find out हो जाएगा। ऐसे सोल्व कर सकते हैं। और भी बहुत सारे सर्किट आपको देखने को मिलेंगे, कैसे और बनाते हैं, ऐसे ऐसे बहुत सारे सर्किट हैं जो आपको देखने को मिलेंगे, उनसे आप ऐसे सोल्व कर सकते हो, ठीक है। तो देखिए नेक्स्ट हमारा सर्किट ऐसा रहेगा, एक RESISTANCE हमारा ये रहेगा, ठीक है, फिर हमारा RESISTANCE ये रहेगा ऐसा, यहाँ पे एक RESISTANCE होगा, यहाँ पे एक RESISTANCE होगा, यहाँ पे एक RESISTANCE, यहाँ पे एक RESISTANCE। और आपसे पूछा जाएगा find out the equivalent resistance, find out the equivalent resistance. इसकी वैल्यू दे देगा वो वन ओम, इसकी वैल्यू दे देगा वो टू ओम, इसकी वैल्यू दे देगा वो थ्री ओम, इसकी वैल्यू दे देगा वो सिक्स ओम, इसकी वैल्यू दे देगा बारह ओम। तो आपसे पूछा गया find out equivalent resistance, how to find out the equivalent resistance. तो, तो देखिए फॉर्मूला आपको पता है, सबसे पहले इनको क्या, इनका इक्विवेलेंट निकालोगे, इनका इक्विवेलेंट निकालने के बाद वो किसमें आ जाएगा, इनके सीरीज में आ जाएगा, और इनको क्या कर दोगे बेटा, जोड़ दोगे, इनको क्या कर दोगे, जोड़ दोगे। सर्किट कैसे भी पूछे जा सकते हैं, सर्किट ऐसा भी पूछा जा सकता है, एक ऐसा ऐसा डायग्राम भी बनाया जा सकता है, फिर आगे ऐसा डायग्राम भी बनाया जा सकता है। आपसे पूछे कि find out the equivalent resistance, देखिए पहले इनका इक्विवेलेंट निकालिए, फिर ये तीनों किसमें आ जाएँगे, सीरीज में, फिर इनका इक्विवेलेंट निकालिए, इसके में क्या आ जाएगा, सीरीज में, और पूरी एक क्या बन जाएगी, चेन बन जाएगी, पूरी चेन किसमें आ जाएगी, सीरीज में आ जाएगी। ऐसे बहुत सारे सर्किट ऐसे बनाए जा सकते हैं जो हम निकाल सकते हैं, ठीक है। आपको इक्विवेलेंट RESISTANCE निकालना आना चाहिए, फॉर्मूला आपको लगाना आना चाहिए, उससे आपको सोल्व करना है। Thank you.